प्राइवेट मोबाइल नंबरों से बंद करे प्रमोशनल कॉल्स नियमों का हुआ उलंगन तो होगी सक्त कारवाई ट्राई ने जारी किये आदेश आप किसी काम में काफी व्यस्त हो तभी आपके मोबाइल पर एक अंजाने नंबर से फोन आता है आप फोन उठाते हो फिर उधर से आवाज आती है कि आप फला पलान ले लो आपके लिए काफी फायदेमंद है ऐसे में आपके मन में खीज पैदा होती है और आप फोन कार देते हो ये एक आम परेशानी है जिस पर ट्राई ने एक्शन लेने का मन बना लिया है ट्राई ने एक आदेश जारी किया है जिसका मकसद टेली मार्केटिंग कमपनियों के खिलाफ नकेल कसना है इस आदेश में ये साफ किया गया है कि टेली का उन कमपनिया अपने परचार के लिए 10 अंक वाले अनरजिस्टर्ड मुबाइल नंबर का इस्तेमाल न करें अगर ऐसा करते पाया जाता है तो उनके खिलाफ करी कारवाई की जाएगी ट्राई ने इसके लिए टेली मार्केटिंग कमपनियों के लिए 30 दिनों का वक्त दिया है इस डेडलाइन के भीतर सभी ऐसी कमपनियों को अपने 10 डिजिट वाले प्रमोशनल कॉल्स और मैसेज़ेज बंद करने होंगे फिर भी इसके बाद कोई कमपनी ऐसे नंबरों से कॉल्स करती पाई जाती है तो उनके खिलाफ सक्त एक्षन लिया जाएगा ट्राई ने इसके लिए देश के सभी टेली कम सर्विस प्रवाइडर्स को भी 30 दिनों के भीतर इस रूल को लागू करने के निर्देश दिये हैं ऐसा नहीं है कि इस बारे में ट्राई ने पहले किसी तरह के दिशा निर्देश जारी नहीं किये हैं ट्राई की तरफ से नर्मल और प्रोमोशनल कॉल्स के बीच अंतर रखने का खयाल रखा गया है जिसके तहट टेली मार्केटिंग कमपनियों को एक खास नंबर जारी किया जाता है ताकि यूजर्स उसकी पहचान कर सकें और उस कॉल को अपने हिसाब से हैंडल कर सकें लेकिन इस नियम के विपरिद जाकर आज भी कई ऐसी कमपनिया नॉर्मल दस डिजिट वाले नंबरों से ही अपनी कमपनी के लिए प्रोमोशनल कॉल्स या मेसेजेज करते हैं फिर इससे होने वाली परेशानियों को आप बकूभी समझ रहे होंगे साथ ही ये ट्राई के नियमों के खिलाब भी है ऐसे में ट्राई की तरफ से जारी किये गई ये आदेश आम लोगों के लिए वर्दान साबित होने वाला है क्योंकि अपनी कमपनी की पहचान छुपाने के लिए कई टेलीकम मारकेटिंग कमपनिया अपने परचार के लिए प्राईवेट नंबर का इस्तमाल करते हैं जिससे आम लोगों को कई तरह की परिशानिया जहलनी परती है हाँ अगर आप भी अपने प्राइवेट नमबर का इस्तमाल किसी भी तरह के प्रोमोशन के लिए कर रहे हैं तब आप भी सावधान हो जाएं और इस काम को जल बंद कर दें वरना आपके खिलाब भी ट्राइव की तरफ से एक्षन लिया जा सकता है और आपका नमबर ब्लॉक किया जा सकता है इस खबर में बस इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहे वन इंडिया हिंदी के साथ